वो लोग चाहते हैं कि पंजाब अलग हो जाए हिंदुस्तान से।
इनकी ऐसी की तैसी, khalistan ना बना था, ना कभी बनने दिया, ना बनने देंगे। सामने गवाह हूँ, चौदह बार हमले सहे हैं, कई सौ बार हमले किए जो रिकॉर्ड में नहीं है, चौदह रिकॉर्ड में है। खाल अरे पन्नू अरे इनकी मैं अरे वही का वही कह रहा हूँ, अगर फुटबॉल बनाया जाता है, अगर भगत सिंह को आतंकवादी कहा जाए, पंजाब में कौन मेरे सरदार भाई बोला?
पन्नू ने तो सपना पाला हुआ है ना कि फुटबॉल बना दी तिरंगे की और भगत सिंह को आतंकवादी तक कह दिया।
छोड़ो बाहर की बात, बताओ ना, मेरे सवाल का जवाब दो। मैं फिर सरदार साहब उनको कहूंगा, जिसने गाली देनी दे, जिसने बुरा कहना मुझे कहे, मैं तो कड़वी बातें कर रहा हूँ। मैं तो पंजाब के जो बाहर सरदार साहब हैं, मैं तो उनके लिए भी खड़ा हूँ कि सारे सरदार साहब ऐसे नहीं हैं। आपकी गलतियों पंजाब में चंद लोगों kisan आंदोलन के बीच में घुस के ये कहना modi आपको मार देंगे, घुस के कहना पाकिस्तान का दरवाजा खोल दो दिल्ली पहुंच जाएगा, दिल्ली तुमने धर्मशाला समझ रखा है।
अरे modi का ग्राफ जो बढ़ा है वो उसे ध्वस्त कर देंगे।
अरे मेरी बात सुनो, उनकी गलतफहमी है। वो क्या हुआ, इस आंदोलन में उल्टा पड़ गया। जितना आंदोलन करेंगे modi की पंद्रह बीस सीटें तो बढ़ गई। देखो modi का, modi कहते हैं लोगों को मैं सुना के कहते हैं हमारी हमारी उम्र आम आदमी, bjp तो छोड़ो ना, अपन ने क्या लेना पार्टियों से। अगर मेरे से पूछो तो मैं कहूंगा मेरी बची बोनस की जिंदगी भी modi जी को लग जाए, इस भारत सुरक्षित रहे इसके हाथों से। वोट डालना नहीं डालना राजनीति मैं नहीं करता। तो मेरे जैसे अरबों अरबों आदमी हैं, करोड़ों आदमी हैं पूरी दुनिया के अंदर जो भारतीय नहीं है पर modi को सलूट करते हैं, प्राइम मिनिस्टर राष्ट्रपति पैर छूते हैं, वो कहते हैं ये तो कमाल का आदमी है। वो कहते हैं यार हमारी उम्र तुम्हारे करने से क्या हुआ, modi की modi जी की पंद्रह बीस सीटें बढ़ गई। जित
जब जब इनका खालिस्तानियों को मन करता है तभी तो घेर लेते हैं दिल्ली को, जब भी modi को ऐलान कर देते हैं कि आ जाओ मैदान में देख लेंगे, अब की बार तो बख्तरबंद गाड़ियां तक उतर आई रोडों पर।
देखो अगर यही किसी और कौम ने किया होता तो छब्बीस छब्बीस तारीख को हुई, छब्बीस जनवरी को हुआ, पीएम सामने थे। मैं मुझे इतना यकीन है, मैं कभी modi जी से मेरा कोई रिश्ता नहीं, भारत माँ को कोई आँच आ जाए, वो कहता मेरी जीवन चले जाए पर मेरी भारत माँ को आँच ना आए, तेरा वैभव अमर रहे माँ, हम दिन चार रहना रहे। पहली बार रात को देख सो के रोते होंगे, उठ उठ के रोते होंगे, मैंने भारत माँ का अपमान, वो भी छब्बीस जनवरी के दिन लाल किला का पहला तिरंगा झंडा, जहां बाबा साहब अंबेडकर, जहां लाल बहादुर शास्त्री, जहां सरदार पटेल, मैंने अपमानित होते हुए देखा। इसलिए देखा कि ये जो सिर पे पगड़ी है ना, ये मेरे गुरु महाराज के फौज है, मेरे गुरु महाराज के वंश से हैं, मेरे गोली ना चले, मेरे आज तिरंगे झंडे भारत माँ, मैं तेरा अपमान तो सहन कर लिया पर मैं पगड़ी पे गोली नहीं चला सकता हूं।
किसी की हिम्मत नहीं कि आज चाइना जैसा कंट्री, पाकिस्तान जैसा कंट्री और ये हिंदुस्तान थे थर थर कांपते, पर वो किसी से डरता नहीं है, वो किसी के आगे झुकते नहीं है। जहां राष्ट्र प्रथम और तिरंगे झंडे भारत माँ का सवाल आ जाए, वो झुकते हैं और झुकते हैं गुरु महाराज के सामने हर दिन के ऊपर गुरुपूरब के अंदर, और इस पगड़ी के आगे सिर झुकाते, अपना ऐसे झुकाते हैं। और हम उसकी, हम उनकी शराफत को कमजोरी समझ रहे हैं, हम उसकी शराफत को कमजोरी समझ रहे हैं। किसी की शराफत को कमजोरी नहीं समझना चाहिए। एक बार, दो बार, दस बार, बीस बार आपने गाली दी, कभी कहते धोती टोपी जमुना पार, कभी कहते धोतियों को उतार देंगे। यार हमको अगर सरदार जी को कोई इतना करे, ओए सरदार इधर आ, तो हमको तकलीफ होती है ना। हमको कभी किसी ने नहीं कहा ओ सरदार। अगर क्रिम किसी ने क्राइम भी कहेगा ना, कहता ओ सरदार जी ने ये गलत काम किया जी। और आप दूसरों को कहते हो गीता ज्ञान बुलाना होगा, khalistan बनाना होगा, तुम्हारी ऐसी की तैसी। रामायण के ऊपर आप बुरे शब्दों का इस्तेमाल करोगे, कैसे बर्दाश्त होगा? हिंदू धर्म के ऊपर आप टिप्पणियां करोगे, कैसे इस्तेमाल होगा? आओ ना, आप बोलते हैं ना पंजाब में, आप बोलते हैं ना विदेशों में, आओ जाके मैं आपका इंतजाम करता हूँ, आओ मराठा में जाके बोलो, वो छत्रपति शिवाजी की धरती पे बोलो, जिसने जालिम औरंगजेब जिन्होंने हमारे गुरु साहबान के बच्चों को शहीद किया, वहां जाके बोल के दिखाओ। राजपूताना में बोल के रहे, पंजाब में बोलते रहना, धोती टोपी जमुना पार, गीता ज्ञान बुलाना होगा, khalistan. अरे ये क्या है, क्या मजाक है किसी धर्म के ऊपर, राम, राम जी के ऊपर, विष्णु भगवान के ऊपर, भोले शंकर के ऊपर, हनुमान जी के ऊपर, कृष्ण जी के ऊपर। और यहाँ जो किश, किशोर जी हैं, नंद किशोर, प्रेमा, प्रेमानंद जी हैं, इतने बड़े प्रवचनकारी, अगर मैं भी सिर झुकाने गया, अरे बिट्टा सरदार गया, बिट्टा ने सिर झुकाया। अरे मैं तो गुरु ग्रंथ साहब के आगे सिर झुकाता हूँ, यहाँ तो कन कन में जगह जगह पे साधु संत है भाई, मैं नाक रगड़ता सिर झुकाता, उस पे बड़े बड़े कहते हैं गुरु महाराज के जिम्मेदार जिसको अच्छे लोग, वो कहते हैं कि प्रेमानंद जी वो माथे पे ऐसा लगाया हुआ है, वहां जाके इससे कौम सिर झुकाती है। मतलब आज हमारे पे ये नई पाबंदी लग गई कि हमें हिंदू धर्म के तपस्वियों के चरण छूने के लिए, सिर झुकाने के लिए भी हमें इनसे खालिस चंद खालिस्तानियों से परमिशन लेंगे, लेनी पड़ेगी। अगर नहीं लोगे तो आपको गोलियों की तरह तलबानियों जैसे जैसे तलबानी मारते मार देंगे। आगे गोलियां चलाई, आगे बम चलाए, क्यों बम चलाए मेरे ऊपर, क्यों गोलियां चलाई? इसलिए मैंने किसी को मारा तो नहीं, मैंने हिंदू धर्म की रक्षा के लिए गुजराती, मराठी, बिहार, यूपी, मैं कहता जब इनको गोली लगेगी ना, पहले बिट्टे का सीना पार करेगी, फिर मेरे हिंदू भाई को लगेगी। खाई पर उनकी हिफाजत की, हिंदू सिख नौ मास का रिश्ता, ये हमारी पहचान। अब हमें नया फरमान जारी कि अगर मंदिरों में जाओगे तो आप आप जा ही नहीं सकते। बताओ, मैं आपसे सवाल कितने सिख भाइयों को मंदिरों में होते ना, तो हरमंदर साहब में कितने जाते हुए देखते हैं?
होते हैं।
बीस परसेंट सिख, अस्सी परसेंट हिंदू, लाइनें लगी हुई हैं। और पंजाब से नहीं, पूरी दुनिया से हिंदू धर्म वहां नमस्तक होता है। क्या किसी शंकराचार्य ने बोला हरमंदर साहब नहीं जाओगे? गुरु महाराज कहते थे चार दरवाजे हिंदू मुसलमान सिख ईसाइयों के, आओ लंगर खाते और जाके लोगों में चर्चा करते हो और हरमंदर साहब जाके और तुम लोग हिंदू धर्म को रोज गाली देते हो, धोती टोपी की बात करते हो, धोती टोपी जमुना पार की बात करते हो, तुम कहते हो गीता ज्ञान बनाना होगा, khalistan बनाना होगा, तुम कहते हो कि राम जन्मभूमि कोई सिख नहीं जाएगा, हम मूर्ति पूजा नहीं करते। इनको पूछना चाहता हूं, एक सौ पैंतीस हजार करोड़ देवी देवताओं की देश मूर्तियां, इसका मतलब वो मूर्तियों का मजाक उड़ाते हैं। क्या बारह ज्योतिर्लिंग जहां लोग नमस्तिक दुनिया में होते, क्या वो मूर्ति है? मैं इनको सवाल पूछना चाहता हूं, आओ कुछ
इलाज क्या है ऐसे लोगों का जो khalistan की डिमांड कर रहे हैं, अपने हिंदू भाइयों से अलग करना चाहते हैं?
एक ही देखो जी, एक ही सवाल, पंजाब से बाहर जितने सरदार साहब है ना, साठ लाख, साठ लाख सरदार साहब पूरे पंजाब से बाहर है, एक करोड़ साठ लाख पंजाब में है, सताईस लाख विदेशों में है। हमारी आबादी सवा दो करोड़ है। कितने एमपी का एरिया होगा? दस पंद्रह बीस का होगा, ठीक है ना। हमारी आबादी इतनी है, पर हमारी सिख कौम के आगे कौन कौन सिर झुकाता? अकेला हिंदू धर्म नहीं, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई, ढाई करोड़ की आबादी के आगे सिर झुकाता। कौन सा ऐसा धर्म है बताओ जिस धर्म के आगे एक ऐसा धर्म जिनकी मिनॉरिटी में हो, मैं तो पहले मिनॉरिटी में समझता ही नहीं, वो सिर झुकाता है बताओ। तो सरदार साहब क्यों ना बोले? सरदार साहब की आवाज क्यों ना उठे? मेरा सवाल है, जब ढाई या दो सौ साठ, दो करोड़ साठ लाख लोगों के आके सिर झुकाया जाता है, पूरी दुनिया सिर झुकाती है, तो फिर क्यों ना बोले? एक सौ अट्ठानवे कंट्रियों में, पूरी दुनिया के अंदर एक सौ अट्ठाईस देशों में गुरु ग्रंथ साहब है और निशान साहब झूलता है, वहाँ हिंदू मुसलमान सिख ईसाई फॉरनर अंग्रेज सब आके नमस्तक होते हैं। इतनी, इतना हमें मान सम्मान, इतनी हमें इज्जत, तो फिर उसके ऊपर ये भी ना कहें अरे मेरे तिरंगे झंडे का अपमान कर दिया, ये सरदार नहीं है, इन्होंने भगत सिंह को, इन्होंने भारत माँ को गाली दी, ये सरदार नहीं है, इन्होंने हिंदुस्तान के प्रथम सेवक प्रथम प्रधान सेवक, उसको कहा हम मार देंगे तो को आवाज ही ना उठे। प्रधानमंत्री जी भी सोचते होंगे मैंने सिख कौम के साथ क्या बुरा किया है। बस एक नफरत, हिंदू हिंदू हिंदू, एक नफरत, ना modi से नफरत, ना आरएसएस से, ना किसी से। अरे हिंदू बोले खालिस्तानियों के खिलाफ, हिंदू बोले तिरंगे झंडे का अपमान जब पैरों में रोदा जाता है फुटबॉल बना के, हिंदू बोले जब भगत सिंह को आतंकवादी कहा जाता है, हिंदू बोले जब कहा जाता है गीता ज्ञान बुलाना होगा, khalistan बनाना होगा, तू फिरका परस्त, तू हिंदू, तू आरएसएस, तू bjp, तू नफरत फैलाने वाला, तो सरदार भाई बोले कोई ना। सरदार भाई बोले।
बेटा, बेटा साहब, एक मेरा आखिरी सवाल है कि जैसे कि ये जो अभी आंदोलन चल रहा है, आखिरकार इनके पीछे की साजिश क्या है? इतना बड़ा मोटा फंड कहाँ से आता है? और आज जम्मू कश्मीर इतना सुरक्षित हो गया।
अरे क्या सवाल पूछा आपने जम्मू कश्मीर के बारे में? क्या सवाल पूछा आपने जम्मू कश्मीर के बारे में? अरे जम्मू कश्मीर के बारे में 75 साल की कैंसर की बीमारी को उखाड़ करके फेंक दिया। महबूबा मुफ्ती, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, वहां के आतंकवादी कहते थे जिस दिन तिरंगा लहराया गया ये पाकिस्तान में होगा कश्मीर, आज घर घर में तिरंगा है। वहां मेरी बहनें मेरे भाई आज उन पॉलिटिकल पार्टियों को कोसती हैं कि तुमने हमारी कश्मीर के नौजवानों की जनरेशन को उभरने नहीं दिया, तुमने बंदूक गोलियां पकड़ाते रहे, तुम हिंदुस्तान के लोगों के खून पसीने का टैक्स का पैसा कश्मीर में देते रहे, हमारे बच्चों को बिगाड़ दिया। नई पिक्चर आती थी जहाज में बॉम्बे देखने जाते थे, फाइव स्टार होटल में रुकते थे, आपके खून पसीने की। अब कानून एक, संविधान एक, आज वही कहते रहे हमारे बच्चे अब आईएएस बनेंगे, आईपीएस बनेंगे। पंजाब पीछे क्यों रह गया? मैं सवाल पूछना चाहता हूं, इनके पीछे कौन है? खुल के कहते हैं वहां हमारे kisan आंदोलन में बच्चे, हमें तो बाहर से पैसा आता है, हमारे परिवार बाद में है। क्या रहा क्या पंजाब में? बच्चे बाहर जा रहे हैं, कुछ नशेड़ी बन गए, कुछ बाहर के लोग आके काम कार कर रहे हैं। आने वाले वक्त के अंदर पंजाब खाली हो जाएगा। इसका जिम्मेदार कौन है? हम तरक्की का रास्ता ही नहीं अपनाते। कभी अमृतपाल का आंदोलन, कभी अमृतपाल को छुड़ाने का आंदोलन, कभी वो आतंकवादियों का आंदोलन जिन्होंने छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम किया, उन्नीस हजार हिंदू भाइयों को मारा, उनको बचाने का जेलों से आंदोलन, कभी अमृतपाल को बचाने का आंदोलन, यही आंदोलन। और काट दो, मार दो, और बोले सरदार भाई कोई भी ना, भाई एक ही ऐसी सरदार। अरे सरदार वो होता है जो खुल के बोलता है कि मेरे गुरु महाराज की मर्यादा को जो मानवता के लिए कौम सजाई गई उस पे दाग ना आए। असली सरदार वो है, असली सरदार।
मेरा मेरा आखिरी सवाल होगा कि जो जम्मू कश्मीर में अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र modi अभी एक बहुत बड़ी सौगात दे करके आए हैं जम्मू कश्मीर को, वहां पर देखने को मिला जो जोश जुनून था वहां के लोगों में, वो अद्भुत था।
अच्छा दिया, अच्छा दिया ना, खुश हुए ना? हम तो देने गए थे, हम तो देने, modi जी तो देने गए थे फिरोजपुर में, चारों तरफ घेर लिया kisan आंदोलन के नाम के ऊपर, सौगात वापस आ गई। इससे बड़ी सौगात देने हम लेना नहीं चाहते, हम लेना नहीं चाहते, हम तो कहते हैं हम modi जी को मार देंगे। अरे तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम किस गलत फहमी में हो यार, किस गलत फहमी में हो? उस आदमी की शराफत का मजाक उड़ाते हो, कभी धोती टोपी के ऊपर आप चर्चा करते हो, फिर फिर गाँव कभी गीता जी के ऊपर, कभी राम जन्मभूमि के ऊपर, कभी कहते हैं राम जन्मभूमि हम नहीं जाएंगे, मेरा सिख भाई बोलेगा कोई नहीं। शक की सुई तो फिर हमारे मेरे पे भी आएगी। मैं आखिरी यही कहना चाहूँगा, दुनिया में बैठे हुए मैं उन भारतीयों को, सच्चे भारतीयों को, भैया ये गलती माने चंद ना माने, कोई मेरा सरदार भाई साहब बाहर आए या ना आए, मेरी पगड़ी, मेरा सिर, सिर झुका के आपसे क्षमा मांगता हूं इनकी तरफ से। पर मैं एक ज़रूर आपसे पूरे दुनिया में ये वादा करता हूं कि ये जो ज़िंदगी है ये बोनस है, इस पगड़ी को हम आंच नहीं आने देंगे और भारत माँ को आंच नहीं आने देंगे। और हिंदुस्तान का वो शेर, हिंदुस्तान का भगवान का भेजा हुआ फरिश्ता नरेंद्र modi, जिसने धर्म, जिसने प्रथम राष्ट्र को मजबूत दुनिया में कर दिया, उनको आंच नहीं आने देंगे। मैं bjp में, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी में नहीं हूं, ना मैं कहीं जाना है। मेरे लिए प्रथम राष्ट्र था, प्रथम राष्ट्र रहेगा। और आखिर में यही कहूँगा, मुख में वंदे मातरम, शरीर के चलते हुए खून में वंदे मातरम, खंजरे कातिल कभी भी कत्ल कर देना हमें, हमारी चीख भी अगर निकलेगी ना MS Bitta की आखिर में, वो यही निकलेगी, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम।
वंदे मातरम।